बस है इतना बड़ा।
Vishal pandey, shivani kumari और लवकेश kataria तीनों ही रोए बिलबिलाकर एक दूसरे के लगे गले और बहा दिया आंसू का दरिया। जी हाँ दोस्तों, दरअसल हम आपको बता दें कि वीकेंड के वार वाले दिन इनमें से एक यानी कि shivani kumari bigg boss के घर से बेघर हो गई है, जिसके वजह से vishal pandey और लवकेश kataria खूब रोते हैं, तो वहीं शिवानी भी खूब रोती है। दरअसल हम आपको बता दें कि इन तीनों के बीच में बॉन्ड ही कुछ इस कदर का था कि ये तीनों ही एक दूसरे के साथ मिलजुल कर रहना चाहते थे, लेकिन रणवीर शौर्य की चाल ने इन तीनों को एक दूसरे से अलग कर दिया, जहां ये तीनों एक दूसरे के खिलाफ हो गए थे टास्क वाले दिन, तो वहीं अब टास्क का रिजल्ट सामने आ गया है, जिसकी वजह से shivani kumari को घर से बेघर होना पड़ेगा, जिसकी वजह से घर के सभी लोग shivani kumari के लिए EMOTIONAL हो जाते हैं। तो वहीं लवकेश kataria और vishal pandey, जो कि खुद को shivani kumari का बड़ा भाई बताते हैं, उन दोनों की आंखों में तो आंसू का दरिया बहने लगता है और ये दोनों ही shivani kumari के लिए बहुत ज़्यादा रोने लगते हैं और ये तीनों ही एक दूसरे को गले लगाकर खूब रोते हैं और कहते हैं कि कभी भी मेरी कहीं भी ज़रूरत पड़े तो एक बार कॉल करना। और ये तीनों ही गले लगकर खूब रोते हैं, जहां kataria भी शिवानी से कहते हैं कि देख शिवानी, तू मेरी बहन है, घर के अंदर भी और घर के बाहर भी। ये मत सोचियो कि बाहर जाने के बाद हम तुझे भूल जाएंगे। देखियो जैसे ही ये शो ख़त्म होगा मैं एक बार तुझसे मिलने ज़रूर आऊँगा, और अगर ना आऊँ तो एक व्लॉग बना दियो कि लवकेश kataria झूठा है। तो वहीं vishal pandey भी कहते हैं शिवानी मैं भी तुझसे वादा करता हूँ, मैं घर के बाहर तुझसे मिलने ज़रूर आऊँगा। वहीं ये जो रिश्ता इस घर में बना है वो घर के बाहर भी रहेगा, तू टेंशन मत ले मेरी बहन। ये तीनों एक दूसरे के गले लगते हैं और खूब रोते हैं। तो वहीं शिवानी आउटिंग एरिया से bigg boss के घर से बाहर हो जाती है। वेल दोस्तों, shivani kumari को क्या bigg boss के घर से बाहर होना चाहिए था? आप हमें comment बॉक्स में comment कर कर ज़रूर बताएं।